स्टुडेंट आज ची क्लास हमारी के मैस्टी की ही है प्रेश्ट रसायन चैप्टर ही है हमारा और प्रेश्ट रसायन के पार्ट टू आपको पढ़ा दिये कहें पार्ट थ्री है जो आपको पढ़ाना था पार्ट थ्री में पार्ट टू में हमने उत्प्रेरण के बारे में तो चलिए उत्प्रेरण के सिध्धान्त की बात है तो उत्प्रेरण के सिध्धान्त पढ़ लेते हैं तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं इसके सिध्धान्त कितने थे और फिर सिध्धान्तों के बारे में पढ़ लेते हैं तो देखिए बैग्यानिक इस पर एक मत नहीं ह पर एक मत नहीं हें कि सभी उत्प्ररे रिक सिध् STOP के अनशार क्रिया नहीं करते हैं ! उत्प्रेरण की विवस्था के लिए दो सिध्धान्त काम मिला जाते हैं पहला होता है मध्वर्ती योगिक सिद्धान्त दूसरा होता है अधिशोषण सिद्धान्त पहला मारे कौन था तो मद्धवर्ती योगिक सिद्धान्त दूसरा था अधिशोषण सिध्धान्त ये दोनों सिध्धान्त जो होते वो उत्प्रेरण की ने दिये तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं मद्धवर्ती योगिक सिध्धान्त की मद्धवर्ती योगिक सिध्धान्त होता क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं तो पहले बात करते हैं मद्धवर प्रतिक कर्मक और एक मध्धवर्ती अस्थाय योगिक बनाता है। अस्थाय योगिक दूसरे प्रतिकर्मों से क्रिया करता है। तो और उत्प्रेरक का काम समापत हो गया, उत्प्रेरक अपनी फिर से पुना आवस्था में चलागा और फिर से पह एक किसी प्रतिकर्मक से करता है, तो ये क्रिया बार-बार चलती रहती है, उत्प्रेरक पुना अपनी पूर्वा आवस्था में जाता है, और इसके अनुसा यह पर च्ब और कागा एक अस्थाई मध्वृती योगिक होगा और जब अस्थाइब दीवरती योगिक से हम क्या करतें खा की मतलब किसी दूसरे योगिक से क्रिया करवा देते हैं तो का गा के साथ हमने किसी फिर से दूसरे योगिक के साथ अब क्रिया करवाई किसी मतलब दूसरे योगिक के साथ अब क्रिया करवाई जब इस अब क्रिया करवाई तो यह बन गया का खा प्लस गा ठीक है का खा प अपनी पूरवा वस्ता में चला गया और फिर यह अब क्रिया करेगा जो यह अब क्रिया करेगा तो यह odcिया होता है यही करम चलता रहता है आधिशोशन Andre कnes teachings करलेते English version 70 क्या होता खंने भी बात कि ती किसकी मदवर्ती और किसिप हैं अधि शोभिषोसल सुध्धान की बात कर ले चैसे हैं कि होता है तो यहां उत्प्रेरण की व्याक्ष्या के लिए भौतिक सिद्धान्त 50 कि अंशार प्रतिक कर्मक अत्क प्रेयरक के तल पर घंिभूत हो जाते हैं जो प्रतिकर्मक होते हैं वो प्रतिकर्मक के प्रतिकर्मक की संतरता क्या होते हैं संद्रता क्या होती है और जब संद्रता बढ़ जाती है तो वहां पर जो मात्रा होती संद्रता बढ़ जाने की जो मात्रा होती है वह अनुपाती नियम के अनुसार क्रिया का बढ़ जाता है तो जब प्रतिकर्मों को कि संद्रता बढ़ जाने से मात्रा अनुपाती नियम के समसार क्रिया का वेग होता है क्या होता है तो से यहां। जैसे यहां पर लिखा हुआ है टुए है सब्सक्राइब के प्लेटिनम किरिया की इसका फीगर है तो टीके यह इसका फीगर है इस तरह से प्लेटिनम इस तरह से क्या करता है देखें, atome है और यहाँ पर इसे हम लोग बोलते हैं, प्रश्ट उत्प्रे रख, टीक है? प्रश्ट में उत्प्रे रख का काम कर रहा हैं, और यहाँ से यह औकशीजन के मलकूल और confrontation को क्या कर रहा है, अब्जावड कर रहा है, टीक है? तो इस तरह से बनाता है और इनको ब्जाड करको क्या बना लेता है H2O बना लेता है तो इस figure को आप लोग note कर लीजिए अपनी copy में चलिए आगे अगर बात करते हैं तो आगे बात करते हैं Enzyme Utprayran की Enzyme Utprayran क्या हो जाता है एंजाइम उत्प्रेणड वेरी इंपोर्टेंट है टिक है पिपर में काफी फूछा जाता है तो एंजाइम को एंजाइम ही लिखेंगे और पीछे देखा था टिक है तो लिख दीजेगा आंगे इंजाइम के अगर बात करते हैं तो एंजाइम उच्छ अनुभार वाले योगों नाइट्रोजन होते हैं equal quarter त्यक्त कम करते हैं IT जीवाइन को पोधो तत्हों द्वा बनाए जक्राइजवादा यह उर्व कई सब्सकत कर लें जिवित कोशिक हों में रसानिक अबिक्रियां को नियंतरित तथा निर्देशित करते हैं, आगर बैग्यानिक की बात करते हैं, तो बैग्यानिक कुहन ने इसे दिया था, बैग्यानिक कुहन ने 1878 इसमी ने, बैग्यानिक एकते हैं, कुहन जिनका नाम था, और सन 1878 इसमी ने सवर्वत्रम एंजाइम सब्द का प्रयोग किया था, एंज इंजाइम सब्द की उत पत्ती जो हुई हूं है King blow कि बात करें कियों तो एंगे बात कर लेते हैं टेकिए यवी समर जे भी समर थे उन्होंने 1940 में 1940 में पहली बार सुध्ध एंजाइम प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की पहले जो एंजाइम जो उनको मिला था वो असुध्ध था लेकिन सन 1940 में एक बैज्यानिक थे जे भी समर पहली बार सुध्ध एंजाइम प्राप्त करने में सफलता प्राप्त की और रसाइनिक द्रस्ट से सभी एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं कुछ में प्रोटीन के साथ नान प्रोटीन भाग का भी संबंध होता है यह भौतिक रूप इंजाइम के विशिष्ट कुछ लचण पढ़ लेतें तो एंजाइम के विशिष्ट लचण के बारें पढ़तें पहला लचण है प्रोटीन प्रकति प्रोटीन प्रकति कैसी होती है तो प्रोटीन प्रकति के बारें पढ़ लेतें जो सभी एंजाइम होतें वह प्रोटीन होत सभी एंजाइम जो होते हैं वो तो प्रोटीन होते हैं लेकिन सभी प्रोटीन एंजाइम नहीं होते हैं अनेक एंजाइमों को क्रिश्टल रूप में व्यूक्त किया जा चुका है तता अधिनों से इसपस्ट हो चुका है कि एक या एक से अधिक पाली पेप टाइप संखला के प्रोटीन अड़ु होते हैं प्रोटीन के अतरिक्त इसमें आयन अड़ु अथोवा कार्विनिक या अकार्विनिक समू भी उपस्तित होता है दूसरे अगर लच्छन की बात करते हैं तो दूसरा लच्छन हमारा है ताप समवेदन सीलता ताप समवेदन सीलता की बात करते हैं इंग्लिस में heat sensitivity तो यहां पर बात करते हैं एंजाइम ताप के प्रति सम्वेदन सील होते हैं समानिता जीरो सेंटीग्रेट पर यह निस्क्री हो जाते हैं परंतों सुस्क अवस्था में जैसे बीजों बीजाणूं आधी में 100 себе 120 खापमानं तक भी इनकी सक्रीता समापत नहीं होती है चलिए आगे बात करते हैं कोल आइडी प्रकत की होती है products दोर नीचे में उत्प्रेरक प्रकतत प्रकतत इंजाइम रासांीक अभक्रियां को उत्प्रेरिट करते हैं तथा इनिजाइम की अत्यन्त सूच मात्रा क tough काफी मात्रा को उत्पाद में परिवर्तन करने की paragraph प्रभावित होती हैं जैसे वसा इसटार्च तो शिक्स नमबर में पूछा किया होता है कैसे नंगर को प्रभावित करता है तत्ता इस परास के बाहर एंजाइम की जो क्रिया सिलता होती है वो कम हो जाती है अगर सिवे नमबर की 6 नमबर तक थे अज़र चलिए इनके जो भी सेस्टा हैं वो उनसे पड़ ली अब इसकी एंजाइम की उत्परण की क्रिया विधी के बारे में भी पढ़ लेते हैं यह भी इंपोर्टेंट है काफी पूछा जाता है एंजाइम उत्परण की क्रिया विधी की बारे में चलिए पढ़ लेते हैं यहां पर एंजाइम उत्परण की क्रिया विधी चलिए देखते हैं एंजाइम उत्परण की क्रिय जो अभी आपको दिखाई जाएगी चितर के माध्यम से यह जो कोटरे होती है यह विशेस आकरति के होती है इन कोट्रों में जो सक्री समू होते हैं सक्री इस तरह से लिखा जाता है बड़ी की मातर रगए है तो सही कर लिजेगा सक्री समू जैसे एनाच टू सी डबल ओ और दैस टिंगल और संदर हो रहते हैं जहां यह समू होते हैं उसकते हैं लोग को जोटी मात्र लागा लिजेगा चैंत क्या ठीकहें क्या बोलते हैं । पूरुबग आपरिया ट्रेकं हो जाइं जिस प्रकार से एक ताले में विशेस छाबीृत होती इसलिए हम इसको ताला चावी का सिध्धांत भी बोलते हैं इसे क्या बोलते हैं ताला चावी का सिध्धांत कर की सब HHHHHHH तो देखिए इसमें एक होता है एंजाइम चिर्फल का सबस्टेंट दिसे acordे हैं सब्स्ट्रेट या बोलते हैं इसी को क्रियाकारक हिंदी में इंगलिस होती है सब्स्ट्रेट के अनु मिलकर एंजाइम क्रियाकारक यह सब्स्ट्रेट इंगलिस में बोलें का निर्माड करते हैं जैसे ई प्लस एस ठीक है एंजाइम और सब्स्टेंस यह सब्स्टेंस में होत तो प्रोडक्ट करते हैं तो इस तरह से जब यह होता है कि क्रिया होती है जब हमारी कि आफिए माइनस एस और यह जब इसन्फूल टूटते यह बन जाता ई-प्लस बंदशकर वंदल इस प्रोड़क्ट बन जाता है इसमें परिवर्ति सहोता है अगर चक्रापर करते हैं चर्ब आफिकर क्रिश्य की बात कर लेए देखरी करत Feldman का होता है यहां पर फिर बनता क्या है तो एस बनता है तो हमने इसको लिगिया यह से बोलते है एक्टिवेटेड कॉंप्लेक्स ठीक है फिर यह यह जो होता है यह जो बना लेता है यह टूट जाता है जिस अंकुलों में टूटता है तो यह बन जाता है यह प्लस पी बन जाता है जब य जाने प्रोडक्त पी अलग हो जाता है इस प्रकार एंजाइम अब क्रिया को उत्रड़ेट खरता रहता है है तो यह थी एंजाइम की ब्याख्या यहीं से आज की जो मारी क्लास होती है फिनिश होती है आज के लिए इतना ही अगले पार्ट में पढ़ेंगे कोल आईडी अवस्था के बारे में क्योंकि उत्प्रण जो होता है वह मारा समाप्त हो गया टॉपिक हांगे इसी चेप्टर पढ़ेंगे कोल आईडी अवस्था